नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. अभी के लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। लगातार इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास किया जाता है। उसी क्रम में आज की बड़ी खबर के बारे में बात करेंगे। बिग ब्रेकिंग न्यूज मैं आपको देने जा रहा हूँ। यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2024 को लेकर बड़ी अपडेट है। उससे पहले अगर आप UP B.Ed Entrance Exam 2024 की तैयारी कर रहे हैं और अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतर करना चाहते हैं, अच्छे मार्क लाना चाहते हैं, अच्छे कॉलेज में प्रवेश चाहते हैं, तो आपको इस बुक के माध्यम से तैयारी करनी चाहिए। आइए जान लेते हैं। UP B.Ed Entrance Exam 2024 की तैयारी करने वाले उन सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है जो अच्छे मार्क लाकर अच्छे कॉलेज में प्रवेश चाहते हैं। आपको बता दें, चक्षु प्रकाशन ने इसी को ध्यान में रखते हुए संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 कला वर्ग सामान्य ज्ञान Hindi समान अभिरुचि परीक्षण कला वर्ग संपूर्ण पाठ्यक्रमानुसार उत्तर प्रदेश बीएड प्रवेश परीक्षा 2024 की तैयारी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त स्टडी गाइड तैयार किया है। इस स्टडी गाइड के माध्यम से आप अपनी तैयारी को इतना बेहतर कर पाएंगे कि आपके नंबर भर भर के आएंगे, इतने नंबर आएंगे आसानी से आपको अच्छे कॉलेज मिल जाएंगे। अब इस बुक में आपको क्या मिलेगा, जो भी प्रश्न मिलेगा वह परीक्षा पाठ्यक्रम पर आधारित होगा। 2700 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिलेगा जो आपके नंबर को बढ़ा देगा। सात सॉल्व पेपर व्याख्यात्मक हल सही देखने को मिलेगा जो कि 2017 से लेकर 2023 तक का होगा, जिससे आपको समझने में आसानी होगी कि परीक्षा में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस प्रकार के ज़बरदस्त प्रश्न हैं और इन प्रश्नों के माध्यम से आप अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित कर सकते हैं। आप ध्यान से देखिए प्रश्नों की क्वालिटी, बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है। इस प्रकार के प्रश्न मिल जाए तो कोई भी परीक्षा हो आसानी से निकल जाएगा। अगर आप चक्षु प्रकाशन के स्पेशल बुक के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं और अपने नंबर को बढ़ाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि UP B.Ed Entrance Exam 2024 आसानी से आपका निकल जाए और आपका एडमिशन अच्छे कॉलेज में हो जाए, तो इस बुक के माध्यम से आपको तैयारी करनी चाहिए। Description बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करके इस बुक को मंगवा सकते हैं और अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतर कर सकते हैं। तो अभी जाइए, देर मत करिए। जैसा कि बुक के बारे में आपको जानकारी मिल गया होगा, अब मैं बात करूंगा यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2024 में अभ्यर्थियों में खुशी की लहर क्यों है, आखिरकार अभ्यर्थी खुश क्यों होंगे, या भविष्य की बात है, लेकिन मैं आपको पहले बता दे रहा हूं क्योंकि मेरा काम है हर एक जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचाना, संभावित हो पर सही हो समय आने के बाद। यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2024 की तैयारी चल रही है। एक दशमलव बयालीस, बयासी लाख के करीब अभ्यर्थी इस परीक्षा में प्रतिभाग करने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं 1,82,000 अभ्यर्थी परीक्षा में नहीं बैठेंगे।
काफ़ी अभ्यर्थी यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2024 को छोड़ने वाले हैं, इसलिए अगर आप बेहतर तैयारी कर देंगे तो हो सकता है आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। अब की बार कटाफ भी आपको कम देखने को मिलेगा। तो यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2024 में एक लाख बयासी हज़ार अभ्यर्थी प्रतिभाग नहीं करेंगे, कैंडिडेट की संख्या कम होगी और कटाफ भी कम जाने की जानकारी प्राप्त हुई है। जब कैंडिडेट कम होंगे, हजारों अभ्यर्थी परीक्षा को छोड़ देंगे तो कटाफ अपने आप कम चला जाएगा। तो एक लाख बयासी हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, उससे ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थी इस परीक्षा को छोड़ने वाले हैं। तो यह अब तक की सबसे बड़ी खबर है। इससे उन अभ्यर्थियों में खुशी की लहर है जो परीक्षा में बैठेंगे, उनको अच्छे मार्क मिलेंगे और कम कटाफ में अच्छे कॉलेज में प्रवेश हो जाएगा। बस ऐसे आप अपनी तैयारी करते रहें। UP TGT PGT exam 2024 परीक्षा सेंटर के संबंध में बड़ी अपडेट मैं आपको देना चाहता हूं। देखिए, सेंटर पर वर्क नहीं हो रहा है अभी, लेकिन जो अंदर खाने खबर है वही खबर मैं आपको बता रहा हूं। सेंटर आपको अपने गृह जनपद में नहीं मिलेगा, आपको आपके गृह जनपद के इर्द गिर्द वाले ज़िले में सेंटर दिया जाएगा। मेरी करंट की जानकारी के अनुसार आपकी परीक्षा अभी नहीं होगी। अभी आपके पास लगभग चार से पाँच महीने का वक्त है। आप अपनी तैयारी को धार दीजिए, तैयारी करते रहिए। असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा ट्रायल के रूप में नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से कराई जाएगी, जिसमें कैंडिडेट की संख्या कम है और बेहतर तरीके से परीक्षा हो जाए, उसके बाद टी टी पी टी परीक्षा पर काम शुरू किया जाएगा। तो यानी कि आपकी परीक्षा पंद्रह अगस्त के बाद और दिसंबर तक समस्त परीक्षाएं जा सकती हैं, दिसंबर तक जा सकती हैं, कंफर्म नहीं, जा सकती हैं। कम से कम नवंबर, अक्टूबर नवंबर तो जाएगा ही जाएगा, इसमें दो राय नहीं है। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूं UPTET 2024 को लेकर। यूपीटेट का नोटिफिकेशन आपको असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बाद देखने को मिल सकता है। जो परीक्षा होनी है असिस्टेंट प्रोफेसर की, उसके बाद देखने को मिल सकता है। परंतु इसकी परीक्षा कब होगी? इसकी परीक्षा होगी दिसंबर या फिर नए साल तक, दिसंबर या फिर नए साल तक, यानी कि अक्टूबर के बाद और जनवरी फरवरी तक इसकी परीक्षा हो सकती है। अभी कंफर्मेशन नहीं है, परंतु असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा आयोजित किए जाने के बाद नोटिफिकेशन पर वर्क शुरू किया जा सकता है। तो यह भी अब तक की सबसे बड़ी खबर है। UPSSSC pet 2024 की परीक्षा कब होगी? तो पिछली बार जब परीक्षा आपकी हुई थी पेट 2023 की, आपको मालूम होगा, उससे अब की बार 15 से 20 दिन परीक्षा डिले होगा। तो आप खुद अनुमान लगा सकते हैं, मुझे ज़्यादा कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है कि परीक्षा आपकी कब होगी। 15 से 20 दिन अब की बार परीक्षा में डिले होगा, जिसकी संभावनाएं प्रबल हैं, जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है। इसलिए आपको उसी बेस पर अपनी तैयारी करनी चाहिए। अगर आप रेगुलर बेस में तैयारी करते रहेंगे तो आपके परसेंटाइल अच्छे बनने के चांस हैं। नोटिफिकेशन अगस्त में आएगा, जैसा कि मेरे द्वारा पहले भी आपको कई बार बताया गया है। नोटिफिकेशन में भी पिछले की तुलना में 10 से 15 दिन डिले होने की संभावना दिख रही है। अब मैं बात करूंगा ईवीएम वीवीपैट के बड़े फैसले को लेकर। जैसा कि आपको मालूम होगा कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आज फैसला सुनाया गया है, लेकिन जो मुख्य मांगें थी उसे दरकिनार करते हुए उस मांग को ठुकरा दिया गया है। अब मुख्य मांग क्या था आपको मालूम होगा कि वीवीपैट की पर्ची की काउंटिंग की जाए 100%। सुप्रीम कोर्ट ने उसे नहीं माना। क्यों नहीं माना इसके बारे में नहीं बता सकता। स्लिप मतदाता के हाथ में आए, वह स्लिप एक बॉक्स में डाला जाए, उस बॉक्स में जो स्लिप पड़ा उसी की काउंटिंग की जाए, इससे पारदर्शिता आती है, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन उसको भी नहीं माना गया। एक बार कोड वाला जिक्र किया गया था कि प्रत्याशी के साम-, नाम के आगे बार कोड होना चाहिए, उससे काउंटिंग में आसानी होती है, तो बार कोड वाला सही था। लेकिन अभी इस पर चुनाव आयोग से पूछा गया है। और मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि ईवीएम वीवीपैट के दो महत्वपूर्ण फैसले भी अच्छे हैं। और फैसले क्या हैं, अगर किसी भी कैंडिडेट को आपत्ति होती है कि भैया यहाँ पर धांधली हुई है, ईवीएम में मैनिपुलेट किया गया है, तो कैंडिडेट अपने खर्च के अनुसार कौन क्लेम कर सकता है, जो सेकंड नंबर का प्रत्याशी होगा, ज़्यादातर वही कंप्लेंट करेंगे। तो सेकंड नंबर पे जो प्रत्याशी होगा वह कंप्लेंट कर सकता है अगर उसको लगता है धांधली, बशर्ते उसको खर्चा देना पड़ेगा। तो खर्चा देने में कोई हर्ज नहीं है भैया। धांधली अगर आपको लगता है, मैनिपुलेट लगता है, तो एक बार उसका निरीक्षण ज़रूर होना चाहिए। दूसरी बात, जो कंट्रोल यूनिट होता है, जब सॉफ्टवेयर उसमें डाला जाता है उसी समय उसको सील करना है, यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण मुझे लगा। लेकिन अगर वीवीपैट की पर्ची की काउंटिंग हो जाती और बॉक्स में उसे डालने की अनुमति मिल जाती और उस बॉक्स की काउंटिंग की जाती, तो एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलता और पारदर्शिता को एक बल मिलता। अभी तो संशय बना हुआ है। तो क्या आपको लगता है कि भविष्य में ऐसा कुछ हो सकता है जिससे वीवीपैट की पर्ची की काउंटिंग हो और जो ग्लास उसमें लगाया गया है ब्लैक वीवीपैट में, वह ट्रांसपेरेंट हो सकता है, और जो टाइमिंग 7 मिनट की गई है उसे 14 मिनट किया जा सकता है, जैसे पहले था, 2014 के पहले था। कमेंट बॉक्स में आप लोग अपनी राय दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी मैं आपको देता रहता हूं। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।